Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, राइनोप्लास्टी टॉक ऑफ सीरीज़ में आज हम डिस्कस करेंगे कैसे एक चपटे नोज़ को ठीक किया जाता है, एक चपटे नोज़ को कैसे राइनोप्लास्टी किया जाता है, जिसको हम ऑगमेंटेशन राइनोप्लास्टी भी बोलते हैं। दोस्तों, बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिलते रहें। दोस्तों, राइनोप्लास्टी, जैसा आज आपको पता है कि rhinoplasty just reshape and resize of the nose एक प्रोसीजर है, नोज़ की प्लास्टिक सर्जरी है, जो नोज़ की जो डिफरेंट डिफॉर्मिटी है जिसको करेक्ट किया जाता है। दोस्तों, नोज़ में बहुत सारी विकृतियां होती हैं, जिसमें फ्लैट नोज़ भी एक बहुत एक कॉमन विकृति है, जिसके चलते पेशेंट्स को अमूमन कॉस्मेटिक प्रॉब्लम ज़्यादा होती है rather than functional. So patient का जो लुक है, क्योंकि उसके चेहरे के हिसाब से उसका नोज़ फ्लैट है। सो दोस्तों, सबसे पहले तो हमें ये पता रहना चाहिए कि हमारा नोज़ फ्लैट नोज़ कब हम बोलते हैं। दोस्तों, आइडियली हमारा नोज़ का जो हाइट है, नोज़ का हमारा जो प्रोजेक्शन है, मेडिकल लैंग्वेज में दोस्तों नोज़ की जो हाइट है उसको हम नोज़ का प्रोजेक्शन बोलते हैं। That means कि हमारा नोज़ हमारे चेहरे से कितना उठा हुआ होना चाहिए। दोस्तों, आइडियली तो ये जो है, अगर हम हमारे फेस की पैरामीटर्स की बात करते हैं तो जो हमारे नोज़ की जो लेंथ है उसका करीब करीब जो है point sixty two sixty five percent होना चाहिए, यानी जो नोज़ की लेंथ के आधे से थोड़ा ज़्यादा। और अगर हम वैसे अगर कैलकुलेट करते हैं तो ये करीब करीब डेढ़ से दो सेंटीमीटर तक हमारे जो चेहरा है उससे थोड़ा सा जो है वो हाइट में नोज़ हमारा प्रोजेक्टेड होना चाहिए। दोस्तों, अगर नोज़ हमारा ये नहीं है, फ्लैट है, तो उसको ऑगमेंटेशन राइनोप्लास्टी बोलते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा अगर हम कोई बिल्डिंग बनाते हैं तो हमें बिल्डिंग बनाने के लिए मटेरियल चाहिए होता है। अगर हमारा नोज़ फ्लैट है तो सबसे पहले डॉक्टर उसमें जो राइनोप्लास्टी सर्जन है वो ये डिसाइड करता है कि उसकी जो जो उसका फ्लैट नोज़ है वो उसका कितना एक्सटेंट है, यानी कंप्लीट फ्लैट है या बहुत थोड़ी मात्रा में है, या कहीं कोई जो है नोज़ के अंदर कोई छोटे मोटे ट्रॉमा या इन्फेक्शन के कारण हल्का सा उसमें डिप्रेशन है। दोस्तों, अगर बहुत पेशेंट के जो है माइनर डिप्रेशन है तो उसको बहुत बार बिना सर्जरी मेडिकल राइनोप्लास्टी से भी ठीक किया जाता है। जो माइनर डिप्रेशन है उसमें वहाँ इंजेक्शन एक फीला लगा दिया जाता है, उसमें सर्जरी की ज़रूरत नहीं होती। पर दोस्तों, अगर बहुत ज़्यादा फ्लैट नोज़ है उसके लिए जो हमारे को जो मटेरियल जो चाहिए होता है बनाने के लिए, वो दोस्तों दो तरीके से होता है। एक जो है इम्प्लांट होता है, एक जो है पेशेंट का ओवन खुद का जो है वो कार्टिलेज होता है।
दोस्तों, जो यूजुअली जो इम्प्लांट्स जो यूज़ में लेते हैं वो बहुत सारे लोग जो है यूज़ में लेते हैं, बहुत सारे प्लास्टिक सर्जन्स यूज़ में, राइनोप्लास्टी सर्जन्स भी यूज़ में लेते हैं, but I never like the rhino implants because जो इम्प्लांट्स हम लगाते हैं फ्लैट नोज को करेक्शन करने के लिए उनके कुछ कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। कुछ सालों के बाद में वो अपने आप निकल जाते हैं, उसमें इन्फेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं और वो थोड़ा बहुत ट्रॉमा होने पे वो जो इम्प्लांट है वो क्या है, इन्फेक्टेड होके पेशेंट्स के एक्सट्रूजन हो जाता है, नोज की खुद की उसको फीलिंग नहीं आती। So I always prefer in my 15 year career, I always prefer own plastic जो है पेशेंट का जो पार्ट है जिसको हम जो है वो ऑटोग्राफ्ट बोलते हैं, यानी उसके लिए जो हमारा ये जो नोज है, अगर हमारा पेशेंट का माइनर जो है वो डिप्रेशन है नोज के ऊपर, तो जो ये जो हमारा कार्टिलेज है वो कार्टिलेज जो हमारे जितने हमारे नोज को हाइट और जो उसके सपोर्ट के लिए जो नीड है उससे जो एक्स्ट्रा पार्ट है वो हम निकाल के उसको बनाने में यूज़ में लेते हैं। दोस्तों, बहुत बार क्या होता है कि जो रिवीजन पेशेंट्स होते हैं जिनकी पहले दो या तीन बार सर्जरी हो चुकी होती है या रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट के कारण नोज़ बिल्कुल फ्लैट हो जाता है, दोस्तों ऐसे नोजेज के लिए जो आपका सेप्टम जो है उस कार्टिलेज से नाक को बनाना नामुमकिन है। सो दोस्तों, ऐसे नोज़ में हम जो है पेशेंट की जो ये कान की जो कार्टिलेज है जिसको हम कोंकल कार्टिलेज बोलते हैं, या जैसे जो है रिब का जो पोर्शन है उसके माध्यम से नोज बनाया जाता है। दोस्तों, अगर किसी पेशेंट्स को जब ये बोलते हैं कि उसका रिब का पोर्शन या कान का कार्टिलेज लिया जाता है तो पेशेंट डर जाता है, उसको लगता है कि मेरे को नाक अच्छा बनाने के लिए मेरा कान ख़राब हो जाएगा या मेरे रिब ख़राब हो जाएगी या मैं आर्मी में नहीं जा पाऊँगा। दोस्तों, ये दिमाग से निकाल दीजिए, ये मिथ है। फैक्ट ये है कि जो अगर हम कान की कार्टिलेज भी लेते हैं या जैसे हम जो है रिब का पोर्शन भी लेते हैं तो इससे आपके शरीर पे कोई भी इफ़ेक्ट नहीं आता, पहली बात। दूसरी बात, ये जो हम हार्वेस्ट करते हैं उससे उसकी कोई शेप या उसकी कॉन्ट्यूर या ईयर की जो संरचना है उस पर जो है कोई फ़र्क नहीं आता, क्योंकि जो उसको हार्वेस्ट करने का दोस्तों उसका तरीका होता है जो मिनिमम हमारे कान की जो है कॉन्ट्यूर को जो मेंटेन करने के लिए जो कार्टिलेज है उसको हमेशा प्रिजर्व किया जाता है। सो टेक्निकली स्ट्रॉन्ग करके ये हार्वेस्ट किया जाता है और फिर नोज को ओपन करके जो नोज का जो वो जो आपका जो फ्लैट नोज है उसके लिए अलग-अलग लेयर में उसको जो है वो सूचर करके एक अच्छा ब्लॉक बनाया जाता है। और उस ब्लॉक को दोस्तों इस जो हमारा सॉफ्ट टिश्यू एनवलप है, जो हमारी स्किन है, उसके नीचे लगाया जाता है। उसको दो या तीन हिस्से में उसको जो है पी डी एस सूचर्स होते हैं उनसे फिक्स कर दिया जाता है और ऐसे एक जो फ्लैट जो नोज है उसको एक सुडोल नोज, जिसको हम ऑगमेंटेशन राइनोप्लास्टी बोलते हैं, उससे उसको अच्छा बनाया जाता है। दोस्तों, बहुत बार दिमाग में क्वेश्चन आता है ये नोज का जो फ्लैट नोज है इसको कैसे ठीक किया जाएगा। सो दोस्तों, जैसा कि आपने जाना कि एक फ्लैट नोज को कैसे ठीक किया जा सकता है, सो दोस्तों आई होप कि ये इन्फॉर्मेशन जो है this is useful for you just to know about the augmentation rhinoplasty. And दोस्तों, अगर आपका कोई ऑगमेंटेशन राइनोप्लास्टी के रिगार्डिंग, फ्लैट नोज के रिगार्डिंग आपका कोई भी सवाल हो, आप मेरे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। Definitely I will reply. So thank you.